हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज का जो प्लान है वो तीस बाई पैंतालीस का House Plan है, जैसा कि आप देख सकते हैं। ठीक है, आप इसका, मैं इसका जूम आउट करके आपको इसको दिखा देता हूँ एक बार। ठीक है, तीस बाई पैंतालीस का House Plan है। और ये जो हमारा प्लान है ये हमारा three B H K house plan है। इसमें तीन बेडरूम हमने दिए गए दिए हैं। ठीक है, तो दोस्तों प्लानिंग को डिटेल में समझने के लिए आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है, ठीक है, प्लान अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, ठीक है, शेयर कीजिए, और अगर आप नए हो चैनल पर तो सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है, तो चलिए दोस्त, दोस्तों स्टार्ट करते हैं, प्लानिंग के बारे में डिटेल समझते हैं। तो दोस्तों हमने जो पोर्च गेट से स्टार्ट करते हैं, हमने गेट दिया है जो कि राइट राइट साइड में एक गेट है। ठीक है, और ये गेट जो है दोस्तों 11 फीट के आसपास की इसकी चौड़ाई है। और यहाँ पर दोस्तों हमने पोर्च आप देख सकते हो, पोर्च काफ़ी अच्छा है। पोर्च 14 फीट साढ़े चार इंच चौड़ाई है और 15 फीट नाइन इंच की जो है वो गहराई जो है पोर्च की गहराई है। पोर्च में में हम जो है दोस्तों एक पार्किंग काफ़ी अच्छी हो जाएगी। ठीक है, इजीली जो है कार खड़ी हो जाएगी, दो बल्कि दो कार खड़ी हो सकती हैं और एक कार के साथ दो बाइकें यहाँ पे खड़ी हम कर सकते हैं। ठीक है, आग, आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर हमने दो एंट्री दी गई हैं, पोर्च से दो एंट्री है, एक ड्राइंग रूम में है और एक डाइनिंग में एंट्री है। ठीक है, जैसे ही हम ड्राइंग रूम देखते हैं तो दोस्तों ड्राइंग रूम काफ़ी अच्छा है। ड्राइंग रूम का साइज़ जो है वो दस फीट साढ़े दस इंच इंटू तेरह फीट है। ठीक है, और <clears throat> ठीक है, ड्राइंग रूम दोस्तों हमने अलग सेपरेट रखा हुआ है। और जैसे ही हम देखो दोस्तों डाइनिंग एरिया देखते हैं, यहाँ पे हमने ओपन किचन दिया हुआ है। ठीक है, लिविंग और डाइनिंग ये एक हमारा मल्टीपर्पज़ जिसको बोलते हैं वो हो जाएगा। ओपन किचन यहाँ पर दिया गया है। ठीक है, पंद्रह फीट डेढ़ इंच इंटू दस फीट का हमारा ये लिविंग डाइनिंग एरिया है। और यहीं से दोस्तों हमारे जो है एक बेडरूम की एंट्री है। देखो लिविंग से ही एंट्री है, जो कि बेडरूम जो है दोस्तों यहाँ पर एक बेडरूम ये हो गया है। ठीक है, इस बेडरूम का साइज दस फीट डेढ़ इंच इंटू दस फीट नाइन इंच है। ठीक है, और यहाँ पर पीछे जो दो बेडरूम हैं इन दोनों के साइज आप देख सकते हो। ठीक है, एक बेडरूम हमारा ये है जो कि बारह फीट इंटू तेरह फीट का है और इसके साथ हमने एक अटैच टॉयलेट दिया हुआ है, टॉयलेट बाथरूम दिया हुआ है। ठीक है, और हमने एक इस इस प्लानिंग में एक कॉमन टॉयलेट हमने दी है, ठीक है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ठीक है, कॉमन टॉयलेट हमने दी है, ठीक है, जो कि पाँच फीट तीन इंच, ठीक है, और नाइन फीट साढ़े चार इंच, काफ़ी अच्छी कॉमन टॉयलेट है। आराम से वॉशिंग मशीन लगाओ, कुछ टॉयलेट सीट वगैरह लगा के भी काफ़ी जगह बच जाएगी, कपड़े वगैरह धोने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और बेडरूम दूसरा एक बेडरूम ये है दोस्तों, तो इस बेडरूम का साइज़ भी आप देख, देख सकते हैं, दस फीट सिक्स इंच इंटू तेरह फीट है। पीछे चार फीट चार फीट साढ़े चार इंच का एक ओपन लाउन ओपन छोड़ा गया है, ठीक है। वेंटिलेशन के लिए दोस्तों, वेंटिलेशन की अगर बात करें तो वेंटिलेशन सबको मिल रहा है, ठीक है, जैसा आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे भी ड्राइंग रूम का भी वेंटिलेशन पूरा हो रहा है, ठीक है, किचन का वेंटिलेशन पूरा हो रहा है। पीछे की साइड हमने दो फीट सिक्स इंच छोड़ा हुआ है, ठीक है, और इस बेडरूम का वेंटिलेशन भी हो रहा है, ठीक है, इस बेडरूम का भी वेंटिलेशन हो रहा है और टॉयलेट का भी वेंटिलेशन हो रहा है और इस टॉयलेट का भी वेंटिलेशन हो रहा है। तो आप देख सकते हो पूरा वेंटिलेशन, प्रत्येक कमरे को वेंटिलेशन मिल रहा है और प्रत्येक कमरे का साइज़ भी अच्छा है और ओपन किचन है और पार्किंग भी अच्छी मिल रही है। तीस बाई पैंतालीस का ये प्लान है। आपको कैसा लगा लाइक करके बताओ। <clears throat> इसकी अगर पीडीएफ आपको चाहिए तो मेरे इस नंबर पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। नीचे या तो मेरे को मेल कर देना और मेरे नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही।